नौ साल हुकूमत चलाने वाले केसीआर या पचपन साल हुकूमत चलाने वाली कांग्रेस, आप सोच समझ के वोट दीजिए। जल्दबाजी में फैसला ना लीजिए, खौफ में डरा के किसी और को दिखा के किसी और को शैतान बता के आपको वोट हड़पना उन्होंने सीख लिया। ये वोट हड़पने वाली पार्टी जो है, ग्यारह बार जिसको आपने मौका दिया उसने बार बार आपको धोखा दिया। फिर से मैं याद दिलाता हूं, आज पिछले साढ़े नौ सालों में केसीआर साहब ने हर वो चीज की जो हिंदुस्तान में किसी चीफ मिनिस्टर ने नहीं किया। आप एक मिनट सोचिए, आज पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा आबादी अगर मुसलमानों का कहीं है तो वो है उत्तर प्रदेश में चार करोड़। वहां की बजट क्या है माइनॉरिटी वेलफेयर की? आज सिर्फ सत्रह सौ करोड़। उसके बाद वेस्ट बंगाल में ढाई करोड़ मुसलमान है, क्या बजट है वहां की? इक्कीस सौ करोड़। उसके बाद है महाराष्ट्र, एक करोड़ चालीस लाख, क्या बजट है वहां पे माइनॉरिटी वेलफेयर? छह सौ सत्तर करोड़। उसके बाद है नब्बे लाख कर्नाटक, वहां की क्या बजट है? दो हजार करोड़, वो भी अभी बढ़ा है। और यहां तेलंगाना में पचास लाख मुसलमान है और बजट है बाईस सौ करोड़। मैं आपसे बा-, आप भाइयों से बहनों से कहता हूं, साढ़े नौ सालों में केसीआर साहब ने माइनॉरिटी वेलफेयर के लिए बारह हजार रुपया खर्च किया। अगर बी टीम होते, किसी के इशारों पे चलने वाले होते, तो टिमरिस के दो सौ स्कूल खोलते क्या? टिमरिस के ही नहीं, बारह हजार करोड़ आपके लिए शादी मुबारक हो या बाकी स्कीम हो, आपके लिए करते क्या, कर पाते क्या? आप सोचिए, संजीदगी से काम लीजिए, जल्दबाजी में बहकावे में आके बिल्कुल गलत फैसला नहीं लेना। जो केसीआर आपके साथ रहा साढ़े नौ साल, जो केसीआर अमन पसंद चीफ मिनिस्टर है, जो केसीआर गंगा जमुना तहजीब को लेके हर जगह तेलंगाना का मिसाल देते हुए पूरे मुल्क में बात करते हैं, वैसे केसीआर का हिफाजत हम सबकी जिम्मेदारी है, हम सबकी आवाज है केसीआर। आज एक लौती आवाज है केसीआर तेलंगाना का। इस वास्ते नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी दोनों को नापसंद है केसीआर। दोनों भी आते हैं यहां पे, मोदी जी आते हैं, आके कहते हैं केसीआर कांग्रेस के साथ मिल गया। राहुल गांधी आते हैं, बोलते हैं केसीआर बीजेपी के साथ मिल गया। मसला क्या है? मसला सिर्फ यही है, दोनों भी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, दो लीडर बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, केसीआर को अगर आप शानदार जीत दिला दिए, नब्बे सौ सीट दे दिए, तीन तारीख दिसंबर, केसीआर खामोश नहीं बैठेंगे। केसीआर घुस पड़ेंगे महाराष्ट्र में, केसीआर घुसेंगे कर्नाटक में और हराएंगे कांग्रेस और भाजपा को। उनकी डर वो है, उनकी खौफ वो है, उनका क्या है फिक्र बोले तो एक ही चीज, आप आपस में रहना, दोनों के बीच में रहना। जो भी लड़ाई है या तो मोदी या राहुल गांधी, दोनों के बीच में ही रहना, तीसरे को जगह नहीं देना, उन दोनों की समझौता है। अगर कोई कहता है कि अरेस्ट नहीं करे भाई, इसलिए बीटी में मैं पूछना चाहता हूं भाइयों, ईडी की कार्रवाई तो सोनिया अम्मा पे भी चल रहा, ईडी की कार्रवाई तो राहुल गांधी पे भी चल रहा, क्या उनको अरेस्ट करे? वो लोगों भी बाहर है, तो क्या उन दोनों में समझौता है? मैं पूछना चाहता हूं आपसे, संजीदगी से काम लीजिए, बक-, बहकावे में मां आइए। आज तमाम भाइयों से, बहनों से और ఇక్కడ ఉన్న మా సోదరులను కూడా నేను ఒకటే కోరుతున్నా, ఇవాళ ఇంటింటికి పోయి చెప్పవలసిన అవసరం ఉన్నది. ఇవాళ అడ్డమైన ఆరోపణలు, అడ్డమైన మాటలు చేసే సన్నాసుల కూతలకు భయపడవలసిన అవసరం లేదు. ఇక్కడ ఉన్న కాంగ్రెస్ అభ్యర్థి చెప్పుకుంటున్నారట, నేను గెలుస్తా బీఆర్ఎస్లకే పోతా అని చెప్తుండట. అంతే చెప్తుండ, ఇంకేమని చెప్తుండ? అంతేనా? నేను గెలుస్తా బీఆర్ఎస్లకే పోతా. నేను ఒకటే అంటున్నా, ఇక మరి గా పనే చేసేది ఉంటే మరి అన్నకెందుకు టికెట్ ఇస్తాం, అన్నను ఎందుకు గెలిపిమని నేను వస్తా. ఇవాళ నేను మిమ్మల్ని ఒక్కటే కోరుతున్నా, ఎవరికో ఓటేసి వాడిని గెలిపించడం ఎందుకు నాకు అర్థం కాదు. మంచిగా బ్రహ్మాండంగా చింతా ప్రభాకర్ అన్న మీకోసం ఇక్కడ ఉన్నాడు, అన్నను మంచి మెజారిటీతో గెలిపించుకోండి. ఆయన నేను ఒకటే అడుగుతున్నా, ఇవాళ మన ముందు కాంగ్రెస్ తోని మన కొట్లాట.